नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे भारतीय मुद्रा से जुड़ी हुई कुछ रोचक जानकारियों के बारे में। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं भारतीय मुद्रा से जुड़ी हुई कुछ रोचक बातों के बारे में। नंबर एक, शायद आप लोग इस बात को ना जानते हो कि आज़ादी के बाद पाकिस्तान भारतीय मुद्रा का ही प्रयोग करता था। जी हाँ, पाकिस्तान आज़ादी के बाद भारतीय नोटों का ही प्रयोग करता था। वो इन नोटों को प्रयोग करने के लिए भारतीय नोटों पर अपनी मोहर लगाता था, जिसके बाद ये नोट पाकिस्तान में चलाए जाते थे। जब धीरे-धीरे पाकिस्तान की मुद्रा पर्याप्त मात्रा में छाप ली गई, तब जाकर के भारतीय नोटों को बंद कर दिया गया। नंबर दो, बड़ी मुद्रा के नोट जिनमें कि 500 और 1000 के नोट आते हैं, आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखे ही होंगे और वर्तमान समय में 2000 का नोट भी चलन में है। लेकिन क्या आप लोग इस बात को जानते थे कि भारत में एक समय पर 5 और 10,000 का नोट भी चलता था? जी हाँ, उन्नीस सौ चौवन से लेकर के 1978 तक 5000 और 10,000 के नोट भी भारतीय मुद्रा के चलन में थे, जिन्हें 1978 में बंद कर दिया गया। नंबर तीन, आप लोगों ने नोट पर अंकित हिंदी और इंग्लिश भाषा को तो बहुत अच्छे से देखा ही होगा, लेकिन क्या आप लोग इस बात को जानते हैं कि हिंदी और इंग्लिश के अलावा भी भारतीय मुद्राओं पर बहुत सी भाषाओं का प्रयोग किया जाता है, जिनमें कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, नेपाली, पंजाबी, संस्कृत, तेलुगु, उर्दू, तमिल, कन्नड़, असमी, कोंकणी, मराठी, गुजराती और बांग्ला भाषा भी सम्मिलित है। नंबर चार, शायद आप में से कुछ लोग इस बात को जानते होंगे कि भारत के पाँच के सिक्कों की बांग्लादेश में बहुत बड़ी मात्रा में तस्करी की जाती थी। इनकी तस्करी की मुख्य वजह ये थी कि बांग्लादेश में भारत के पाँच के सिक्के से ब्लेड बनाया जाता था। बांग्लादेश में भारत के एक पाँच के सिक्के से छः ब्लेड बनाए जाते थे और प्रत्येक ब्लेड की कीमत दो रुपये हुआ करती थी। जब भारत सरकार को इस बात का पता चला तो भारत सरकार ने पाँच के सिक्के में प्रयोग होने वाले मेटल को पूरी तरह से बदल दिया। नंबर पाँच, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत में नोट छापने का अधिकार आरबीआई के पास है, लेकिन क्या आप लोग इस बात को जानते थे कि भारत में एक रुपये का नोट छापने का अधिकार वित्त मंत्रालय के पास है, जिस पर गवर्नर की जगह फाइनेंस सेक्रेटरी के सिग्नेचर होते हैं। नंबर छः, अगर आप लोग कंप्यूटर पर कीबोर्ड की सहायता से रुपये का साइन बनाना चाहते हैं तो इसके लिए control plus shift plus dollar के आइकन को प्रेस करें। अगर आप लोगों ने आज तक कभी इसे ट्राई नहीं किया है तो एक बार इसे ट्राई करके जरूर देखें। नंबर सात, क्या आप लोग सिक्के को देख करके इस बात को बता सकते हैं कि आखिरकार ये सिक्का कहाँ ढाला गया है? अगर आप लोग इस बात को नहीं जानते तो आज जान जाइए।
दोस्तों, अगर आप लोग इस बात को पता करना चाहते हैं कि कौन सा सिक्का कहां पर ढाला गया है तो इसके लिए सबसे अच्छी ट्रिक ये है कि आप लोग सिक्के को देखें और सिक्के को जिस साल जारी किया जाता है उस सन के नीचे आपको कुछ निशान देखने को मिलेंगे। मान लीजिए अगर उसके नीचे डायमंड का निशान है तो वो सिक्का हैदराबाद में ढाला गया होगा। अगर उसके नीचे डॉट का निशान है तो वो सिक्का नोएडा में ढाला गया होगा। अगर उस सिक्के के नीचे बी और एम का निशान है तो वो सिक्का मुंबई में ढाला गया होगा।